सो हेलो फ्रेंट्स कैसे हो आप लोग आपका स्वागत है मेरे चैनल के सेकंड व्लोग में और आज का जो व्लोग है वो काफी खास होने वाला है आप लोगों के लिए काफी यूनिक होने वाला है इस व्लोग में मैं आपको ऐसी चीजों का कॉलेक्शन दिखाने वाला हूं ज से लेकर अब ही जो माचिस चल रही है वो माचिस मिल जाएगी और यह जो माचिस क्लेक्ट करते हैं इनका नाम है SS Agarwal यहनी स्याम सुंदर Agarwal और इनको दुनिया का माचिस मेन भी कहा जाता है तो आज हम उनहीं पास जाने वाले हैं उनकी उनिक माचिस का collection देखने के लिए और बताया जाता है कि उनके पास 2 लाग से भी जादा माचिसों का collection है। उनके पास लगभग दुनिया की जो माचिसे हैं वो हैं सारी माचिसें आपको वहां पे देखने को मिल जाएंगी अगर आप वहां के अपने नाम के माचे सर्च करते हैं तो वह भी आपको मिल जाएगी तो चलिए हम चलते हैं शामसुंदर जी की घर तक और तब तक आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें और दोस्तों इनका जो एड करवाल के घर पे उनका कोलेक्शन देखने के लिए और उन्होंने अभी तक इतनी माचे से कोलेक्ट किये जब से माचे स्टार्ट हुई है जब से पहली माचे स्टार्ट हुई है तब से लेकि आज तक की माचे से उन्होंने कोलेक्ट कर रखी हैं और माचे सों के अलावा भ यह इनने क्लेक्टे कर रहता हैं आपको पहले और आइडिया कहा है कि हमें यह चीज क्लेक्ट करनी चाहिए सबसे पहले आपको किस चीज क्लेक्ट करने का आइडिया आया था परक कर दो, पड़ा सें लटफ बिर्माची जाबता था, बिर्माची से साथ एकड़ादी आठी ऐसा, यह जपने लेता हुं अजर्च को दिखा रहा हूं? वजए जरून होगा, सबहुंते हैं उत्ने वराइटी की होती है बाद में लिरिडिलाः का जो हुई इस वी आप चालिस साल गया कॉलिक्स कर रहा हूं अब ही आपकी जो एज है वो कितनी है। मेरी एज होगी एट सबस्क्राइब कर रहे हैं। तो आपके पास ती देशे माचिस हो गए हो गए है। पुराने चीजों में क सबसे जो आफके आफकी आपकी आफ tua लिफ की एग जो आफके आपको छएाऊ आपके एक चीजू सबसे गले को आफके आफके शित्र हैं एक जाम शोहाई है जी नरोर और कि माजूगी गेटाएं मंतलले 50 चीजे जो आप अलग अलग जफें को अब भी आप सबसे पहले क्या दिया हुआई मसाटन सबटी माची सबसे जादा बड़िमाचिसे मैं तो माची सें सबसे ज्यूट गूहरें इनके पास हैं तो अभी देखते हैं इनकी माचिस का जो कोलेक्शन है वो तो दोस्तो अभी आप जिसे स्क्रीन पे देख रहे हो ये है दुनिया की सबसे पुरानी और पहली माचिस जो आदिमानो की द्वारा बनाई गी थी और इसे दो पत्थरों को रगड़कर आदिमानो आग जलाया करता था और इस लकड़ी में आप जो हीरूई देख रहे हो ये था कपुश का फूल और इन पत्थरों को चक्मक का पत्थर कहा जाता था तो ये दुनिया की सबसे पुरानी माचिस है जो इनके पास अभी अवेलेबल है अभी आप मेरे हाथ में देख रहे हो ये दुनिया की सबसे बड़ी माचिस है और ये हमारे आधे हाथ जितनी लंबी होती थी और इसके उपर ऐसे ये एक ढखन लगता था और अगर इसका आप रोगन देखें जिससे तिली जलाई जाती है तो वो इसके नीच से यहाँ पे होता था दोस्तो आपने दुनिया की सबसे बड़ी और सबसे पुरानी माचिस तो देख लिए अब ही हम आपको दुनिया की सबसे छोटी माचिस दिखाने वाले हैं और यह है दुनिया की सबसे चोटी माचिस देखे इसकी साइज कितनी मेरी अंगले सी भी काफी चोटी है और यह माचिस बली करने माचिस और यह माचिसा के पास काफी सारे जो हैं वो क्लेक्शन है बजल माचिस के वी यह कार की हो गई और इस साइड उनका जो सोल जो इनका है वो है कि यह माचिस सोल करने के बाद कैसी दिखेगी तो यह इस टाइप की दिखेगी और जैसे यह हो गई तो अगर हम इसको सोल करेंगे तो यह ऐसी दिखेगी और य ये जितने भी 5 Star hotel हैं दुनिया में वर्ल्ड में जितने भी 5 Star hotel हैं, वर्ड में से सब hotel की आपको माचे मिल जाएगी जैसे ही हो गया hotel, Hotel Prince, The Imperial, The Galaxy hotel हो गया जितने भी 5 Star hotel की आप सर्च करोगे उनकी हर hotel माचेस इनके पास मिल जाएगी जैसे ये रमेडा हो गया अभी यह है दुनिया का सबसे चोटा नूजबेपर अभी आप देखते हो कि बड़े बड़े नूजबेपर आते हैं तो अभी जैसे हम टीवी का रिचार्ज़ करते हैं डिस्क का तो इसमें वैसा सिस्टम होता था तो यह एक radio का license होता था, इससे post office में जो पैसे जमा करवाये जाते थे, अगर ये किसी के पास नहीं है, और या किसी ने पैसा जमा नहीं करवाये और radio चला रहा है, तो उसको police है जो गिर्फतार कर लेती थी, तो ये चीज आज मुझे पहली बार पता चलिए कि radio के लिए भी कभी payment कर नहीं देखी होगी, अगर इस pencil का टुकडा बच जाता है, और उसे आप मिटी में बो देते हो, तो उससे एक गुलाब का पोधा निकलता है, और एक गुलाब का पोधा उग जाता है, तो हमें comment में जरूर बताएं कि कि आपने पहले ऐसी कोई pencil देखी है, और दोस्तों अभ पासित ये है कि ये एर प्रूफ है, आप इसे तेज आंधी में भी इससे कुछ भी जला सकते हो, और ये जो अभी मेरे हाथ में है, ये एक waterproof माचिस है, ये कितनी भी भी भीग जाए, बारिस में भीग जाए, या फिर पानी में कहीं भी भीग जाए, फिर भी आप इसे पर लगा रखा है, अपने म्यूजियमें लगा रखा है, तो अभी जो आप देख रहे हो, ये है माचिस मूवी का ओरिजिनल पोस्टर, तो ये भी काफी यूनिक चीज है, और ये भी सामने माचिस है, इन पे जितने भी मूगल राजा हुए उन सब की फोटो है, बारा की ब और इनके अलावा भी काफी सारे आपको यहां पर देख रहे हैं, और दोस्तों ये जो लेटर आप देख रहे हो, ये लेटर भी काफी पुराना है, ये लेटर महात्मा गांदी के दवारा खुदे लिखा गया था, तो दोस्तों, जैसा कि आपने देखा, इनके पास माचिसों का काफी सारा कलेक्शन है, और माचिस के अलावा भी इनके पास काफी सारे यूनिक सी चीज़े हैं, इनके पास लग भग 1,000 अलग अलग टाइप के जो लाइटर हैं, वो हैं, और 5,000 इनके पास जो चिलम होती है मिट्टी की बनी वी वो इनके पास अलग-अलग टाइप की हैं अगर हम बात करें बोटल ओपनर की तो वो भी इनके पास काफी सारे वो भी लगवग तो वह वीडियो भी 10-15 दिन मेरी अलग अलग वीडियो बन जाएगे कम से कम 10 वीडियो बनेंगे तब जाके जो माचीस हैं उनका जो हो वीडियो कवर हो पाएगा तो इनकी सारे साले ग्लेक्सिंस हैं उनकी तो मैं वीडियो नहीं बना सकता बड जो जो चीज़े इनकी मेन चीज़ें वो मैं आपके दिखाई हैं और काफी सारी ऐसे भी चीज़ें जो अभी छूट गई हैं तो वो भी आप अगले आने वाले vlogs में देखेंगे तो अभी जल्दी से जो हमारी आने वाली वीडियोज हैं उनको देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बैल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको ऐसी जो यूनिक चीज़े हैं वो आपसे मिस से ना हो पाएं तो दोस्तों फिर मिलते हैं किसी नए विलोग में किसी नई जगह पर तब तक के लिए जए ही